I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted, and you know I'm leaving.
Hello दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में सीखेंगे हम एक हाथ से lathi घुमाना, लेकिन यहाँ पर हम थोड़ा सा एडवांस सीखने वाले हैं। यहाँ पर हम दो टेक्निक सीखेंगे और दोनों को मर्ज करेंगे और उसको घुमाएंगे, क्योंकि ये कमेंट हमें काफ़ी आ रहा था। तो दोस्तों आप लोगों के काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि ये दोनों मूव जो है इसको मर्ज करके घुमा के दिखाइए, किस तरीके से घुमा सकते हैं और परफॉर्म कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आप ही लोगों के डिमांड के ऊपर ये आज का वीडियो है और आपको पता है हमारे चैनल पे जो भी वीडियो आते हैं वो सारे आपकी डिमांड पे आते हैं। आप जो कमेंट करते हो वो वीडियो हम लाते हैं। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं खराब करते आपका। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले lathi जो है उसको सेंटर में पकड़ना है। अब सेंटर निकालना बिल्कुल आसान है, इस तरीके से आड़ा हाथ करिए और इस पर रख दीजिए। इधर जा रही है मतलब वजन इधर ज़्यादा है, इधर जा रही है तो, तो वजन इधर ज़्यादा है, इसलिए इसका सेंटर इस तरीके से आपको निकाल लेना है। ठीक है, सेंटर निकालने के बाद में उसको बीच में पकड़ लेना है आपको। अब आपको क्या करना है, lathi को इस तरीके से स्ट्रेट पकड़ना है। स्ट्रेट पकड़ने के बाद में ये जो ऊपर वाला हिस्सा है इसको इधर डाउन करेंगे, फिर ये जो हाथ है हमारा इधर पीछे ले जाएंगे और यहाँ पे राउंड करेंगे और फिर ये हाथ हमारा वापस आ जाएगा। ठीक है, आपको एक एक पॉइंट ध्यान रखना है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हमें कमेंट आते हैं आपकी कलाई किस तरीके से घूम रही है वो हमारे समझ में नहीं आ रही है। तो कलाई पे गौर करिएगा। देखिए स्ट्रेट पकड़ा हूँ मैंने lathi को, यहाँ पे डाउन किया, ये हाथ इधर मेरा पीछे गया, यहाँ पे lathi राउंड करी और ये वापस आ गई। ठीक है, उसके बाद क्या करना है आपको, अब ये lathi वापस वैसी हो गई, फिर यहाँ पे हम एक नीचे राउंड कर देंगे, मतलब lathi जो इधर आ जाएगी ना उसको इधर लाने के लिए हम ऊपर के हिस्से को यहाँ पे डाउन करेंगे, वापस स्ट्रेट करेंगे, फिर ये अगेन वही चीज़ हम रिपीट करेंगे, फिर ये वापस रिपीट करेंगे और ये उसी पोजीशन में ला लेंगे। तो इसको हम कुछ पॉइंट के अंदर बांट देते हैं। सबसे पहला पॉइंट, lathi हमारी डाउन जाएगी, इधर पीछे जाएगी, फिर यहाँ से गोल घूम के आएगी और ये एक पॉइंट हमारा कंप्लीट हो गया। सेकंड में हम यहाँ पे इसको राउंड देंगे और ये वापस उसी पोजीशन में लाएंगे जहां से हमने स्टार्ट किया। अब इसको हम कंटिन्यू घुमाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, देखिए अब इसकी आपको स्पीड बढ़ाते जानी है, क्योंकि जितनी आपकी स्पीड बढ़ेगी उतना आपका जो है lathi बिल्कुल अच्छी घूमेगी। और इतनी स्पीड बढ़ा लेना है आपको कि आपकी जो lathi है उसके से हवा की आवाज़ आना चालू हो जाना चाहिए। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई हमारी एक टेक्निक। अब हम सेकंड टेक्निक सीखेंगे। lathi को सेंटर में ही पकड़ना है, लेकिन अब हम lathi को घुमाएंगे सर के ऊपर। ठीक है, तो सर के ऊपर घुमाना बिल्कुल आसान है। lathi है उसी पोजीशन में है, इसको हम क्या कर रहे हैं, ये जो ऊपर वाले हिस्से को गौर करिएगा, इसको मैंने इधर डाउन किया और डाउन करने के साथ साथ मैं हाथ को भी उठा रहा हूँ। मेरा हाथ इस पोजीशन में है, ये इस पोजीशन में है, लेकिन ये इधर नीचे डाउन जा रहा है, मेरा ये हाथ ऊपर उठ रहा है, ठीक है। और ये मैंने उल्टा कर दिया, ठीक है। लाठी जो है हमारी इस पोजीशन में है, इसको हमने हाथ को उठा के इधर उल्टा कर दिया। अब आपको क्या करना है, ये जो हिस्सा है इसको हम करेंगे इधर डाउन, लाठी को इस तरीके से आड़ी कर देंगे। अब ये जो हिस्सा है इसको हम इधर पीछे ले जाके और इधर सर के पीछे ले जाएंगे और यहाँ लाठी को स्ट्रेट कर देंगे सर के पीछे, ठीक है। और उसके बाद ये जो लाठी का ऊपर वाला हिस्सा है इसको हम इधर डाउन लाएंगे, मतलब धीरे धीरे डाउन करना है। और ये जो हमारा हाथ है इसको भी हम धीरे धीरे इधर ले आने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब लाठी जो है हमारी इस साइड में स्ट्रेट हो गई। अब हम उसको ऊपर वाले हिस्से को इधर डाउन करेंगे और ये वापस उसी पोजीशन में ला देंगे जहां से हमने स्टार्ट किया है। अगेन हम सारी चीजें रिपीट करेंगे। लाठी को इधर स्ट्रेट किया, फिर ये पीछे लेके गए, फिर यहाँ से राउंड किया और ये वापस उसी पोजीशन में लाया जहाँ से स्टार्ट किया, ठीक है। इसको भी हमको प्रैक्टिस करते जाना है और कंटिन्यू घुमाने की कोशिश करना है, देखिए। और इसकी भी जो स्पीड है आपको इंक्रीज करते जाना है और स्पीड इंक्रीज होगी आपकी प्रैक्टिस से। जितनी आपकी प्रैक्टिस होगी उतनी आपकी जो है स्पीड है वो इंक्रीज होते चले जाएगी, ठीक है। तो जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतनी आपकी स्पीड जो है वो बढ़ते चली जाएगी। तो प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। अब ये सेकेंड टेक्निक भी हम सीख चुके हैं। अब दोनों को मच कैसे करें, तो उसके लिए बिल्कुल सिंपल तरीका आजमाएंगे हम। लाठी को सिंपल वैसी पकड़ के रखना है जैसा हमने पकड़ा है। सबसे पहला काम क्या था, पहली टेक्निक को घुमाना। उसके लिए ये जो पैर है इसको हम इधर आगे लेंगे, यहाँ पे ये इस तरीके से घुमाया, फिर ये वापस उसी पोजीशन में लाया, फिर ये जो पैर है इसको हम ले जाएंगे वापस पीछे, फिर ये सेकेंड वाली टेक्निक घुमाएंगे, फिर ये पैर आगे आया, ठीक है। और अब ये वापस उसी पोजीशन में आया, फिर यहाँ पे ये घुमाया, फिर ये हमारा पैर पीछे गया, फिर ये, अब देखिए मेरा पैर और हाथ दोनों एक साथ घूम रहे हैं। और ये चीज़ें दोस्तों आपको प्रैक्टिस के साथ आएगी। एकदम से डायरेक्ट आप सोचोगे कि हम स्पीड से घुमा लें तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है दोस्तों। ये सारी चीज़ें मैटर करती है प्रैक्टिस। आपकी जितनी प्रैक्टिस अच्छी होगी दोस्तों उतना आप लाठी को बहुत अच्छी तरह से घुमा सकते हो, ठीक है। अब देखिए दोनों टेक्निक को हम एक साथ घुमा रहे हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको बताने वाला हूँ जब ये टेक्निक हम दोनों को मिलाकर और स्पीड में घुमाते हैं तो कैसी लगती है लाठी घूमते हुए, वो देखिए अब।
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving.
तो देखा दोस्तों आपने, जब दोनों टेक्निक को मिलाकर हम एक नई टेक्निक बनाते हैं तो लाठी घुमाने में बहुत ही सुंदर लगती है और बहुत ही प्यारी लगती है।
तो I hope दोस्तों आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। कुछ भी चीज़ें समझ में नहीं आई है तो कमेंट जरूर करिएगा। तो फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ, एक और टेक्निक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।